तो नारियल की बर्फ़ी हलवाई के कारखाने में कैसे बनाई जाती है, ये वीडियो तो मैंने ऑलरेडी अपलोड किया था, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अगर आपने नहीं देखा तो आप देख सकते हैं। आज वही मैं आप सभी को आगे दिखाऊंगा कि आप सेम टू सेम तरीका यूज़ करके आप घर पे कैसे बना सकते हो। आज हम नारियल की बर्फ़ी घर पे बनाएंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे न्यू चैनल किचन स्टार में। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी वाला जो बटन है जरूर दबा लें, ताकि आपको हमारी जो हलवाई वाली वीडियोस है आप सभी को मिलती रहे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो नारियल की बर्फ़ी बनाने के लिए सबसे पहले हमें एक पैन में दूध चाहिए। दूध आप जितना चाहो उतना ले सकते हो, कम ज़्यादा भी कर सकते हो, लेकिन मैंने यहाँ पे Aadha litre दूध और इसमें मैंने आधा कप चीनी डाला है। आधा कप यानी कि 100 ग्राम से थोड़ा सा कम मैंने चीनी डाला है। 100 ग्राम के करीब ही आप चीनी इसमें डाल सकते हो, कम ज़्यादा मीठा आप अपने हिसाब से कर सकते हो। हलवाई तो 150 ग्राम या फिर 120 ग्राम भी डालते हैं, मैंने ऑलरेडी कम ही डाला है चीनी, तो आप हंड्रेड ग्राम तक का आप इसमें चीनी डाल सकते हो अगर एक कप नारियल से आप बनाना चाहो तो। तो सबसे पहले दूध को अच्छे से उबाल के हमें गाढ़ा करना है, जब तक कि ये गाढ़ा होके बिल्कुल रबड़ी जैसा ना बन जाए। देखिए इस तरीके से ना बन जाए तब तक हमें दूध को उबालते रहना है और उसको थिक करना है। ये देखिए इस तरीके से, बस सिर्फ दूध और चीनी ही डाला है मैंने अभी तक। और उसके बाद अब हम बाकी के सारे चीज़ें जो है वो डालना स्टार्ट करेंगे जब इतना थिक हो जाए तब। इससे ज़्यादा थिक हमें नहीं करना है। अब हम इसमें थोड़ा सा फूड कलर डालेंगे। अगर आप कोई भी और कलर की बनाना चाहते हो नारियल की बर्फ़ी तो आप इसमें और कोई कलर डाल सकते हो। मैंने यहाँ पे ग्रीन, लाइट ग्रीन कलर इसमें मैंने डाला है। आप चाहो तो वाइट भी रख सकते हो इस बर्फ़ी को। इसमें मैंने थोड़ा सा इलायची का पाउडर डाल दिया है, हलवाई भी डालते हैं तो हमने भी यहाँ पे डाल दिया है। अगर आपने दूसरी वीडियो मेरी हलवाई वाली नहीं देखी तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से देख सकते हो। तो देखिए अभी गैस का फ्लेम मैंने स्लो कर रखा है, लो पे। अब यहाँ पे नारियल डेसिकेटेड कोकोनट पाउडर जो मार्केट में मिलता है वही वाला है, हलवाई भी यही वाला यूज़ करते हैं। फ्रेश नारियल से भी बना बना सकते हो आप, उसको बस आप कद्दूकस कर ले और उसके बाद आप डायरेक्टली इसमें डाल सकते हैं, या फिर उसको मिक्सी में चला के पाउडर बना सकते हैं। तो नारियल को मिक्स करने के बाद ये देखिए इसमें थोड़ा सा घी मैं डालना भूल गया था तो इसमें डाल देते हैं। देसी घी थोड़ा सा इसमें डाल देना है, एक से डेढ़ चम्मच के करीब इसमें डाल दें तो जो बर्फ़ी है वो अंदर से मॉइस्ट रहेगी और मतलब सॉफ्ट रहेगी अंदर से, लॉन्ग टाइम तक आप इसको खा सकते हो। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद ये बिल्कुल रेडी है। अब हम गैस बंद कर देंगे, साइड में रखते हैं इसको। और एक ट्रे है मेरे पास जो बर्फ़ी वाली है, आप कोई भी ट्रे जो भी बर्फ़ी के लिए यूज़ करते हो वो ट्रे यूज़ कर सकते हो। उसको हल्का सा ऑयल से ग्रीस कर लें और उसके बाद यही इसी ट्रे में हम जो अपनी बर्फ़ी है नारियल की, इसको हम सेट करेंगे। ये देखिए इस तरीके से अपने हाथों से दबा के, ये बहुत ज़्यादा गरम गरम नहीं करना है, बस थोड़ा सा ठंडा हो जाए तब करना, मतलब थोड़ा गुनगुना गरम रहे तब आप इसको बिल्कुल अच्छे से सेट कर दें। और इसको एक से दो घंटे के लिए कम से कम इसको छोड़ दें जमने के लिए। कम से कम दो से तीन घंटे भी रख देंगे या दस से बारह घंटे भी रख देंगे तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा।
ये देखिए, अब इसके ऊपर मैं कटे हुए ड्राई फ्रूट डाल रहा हूँ। आप चाहो तो इसके ऊपर चांदी का वर्क जो सिल्वर पेपर लगाते हैं हलवाई, आप वो भी लगा सकते हो, लेकिन वो थोड़ा सा सेहत के लिए अच्छे नहीं होता, तो इसीलिए मैंने नहीं लगाया इसके ऊपर। आप चाहो तो लगा सकते हो। ड्राई फ्रूट मैंने डाल दिया। अब इसको रख देते हैं दो तीन घंटे के लिए, उसके बाद कट करेंगे। तो तीन से चार घंटे हो चुके हैं, अब मैं इसको कट करूँगा। ये देखिए, बर्फ़ी बिल्कुल जम चुकी है, सेट हो चुकी है बिल्कुल अच्छे से। अब इसको कट करने के लिए बस किसी भी नाइफ से आप बिल्कुल नॉर्मल पीसेस में आप कट कर ले, जैसे भी आप पीसेस बनाना चाहते हैं, छोटे बड़े या फिर जो भी साइज़ के आप कट करना चाहते हो उस साइज़ में आप इसको कट कर सकते हैं। मैं नॉर्मली साइज़ में कट कर रहा हूँ, जैसे मार्केट में काटा जाता है उसी साइज़ में मैंने इसको कट किया है। ये देखिए, अब इसके नीचे इस तरीके से चाकू मारेंगे तो ये निकल के बिल्कुल बाहर आ जाएगा। ये देखिए इस तरीके से। तो हमारी नारियल की बर्फ़ी जो है वो बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं इसको कितना परफेक्ट और बिल्कुल हलवाई जैसा लग रहा है ना। शार्पनेस आप देख सकते हो, बिल्कुल भी इधर उधर से बिखरा नहीं हुआ और बिल्कुल सॉफ्ट है बर्फ़ी, अंदर से भी काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट है और देखिए बिल्कुल परफेक्ट लग रहा है ना। तो ये बर्फ़ी बन के रेडी हो चुकी है। आप इसको सर्व कर सकते हो। आप इसको एक महीने तक कम से कम फ्रिज में रख के आप खा सकते हो। एक महीने तक आप इसको स्टोर कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों, इस चैनल पे मैं सबसे ज़्यादा नमकीन की चीज़ें ही अपलोड करता हूँ, स्वीट्स की चीज़ें कम करता हूँ। अगर आपको स्वीट्स देखना पसंद है तो उसके लिए मेरा दूसरा चैनल है, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप वहाँ से जाके दूसरे चैनल को भी मेरे सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you so much guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ। Thank you.
दोस्तों, वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइए, और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हलवाई वाली जो वीडियोस है वो आप सभी के पास जल्दी से जल्दी पहुंचती रहे। और हाँ, वो घंटी वाला बटन जरूर दबा के रखना ताकि आप सभी के पास नोटिफिकेशन आती रहे हमारे जो वीडियोज हैं। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much.